नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में किस तरह से अचानक ही खलबली मचती है, इसका ताजा उदाहरण है रूस। रूस जो ukraine के साथ संघर्ष में है, वहाँ अचानक ही उसी की एक अपनी निजी सेना, वागनर सेना और उसका मुखिया प्रिगोजिन मार्च करने लगता है मॉस्को की तरफ और खलबली मच जाती है, पुतिन के पसीने छूटने लग जाते हैं। हालाँकि 24 घंटे में इस तथाकथित विद्रोह को कंट्रोल कर लिया जाता है, लेकिन सवाल इस निजी सेना पर बहुत गंभीर हैं। आज सबसे पहले चर्चा इस पर, और दूसरी खबर जो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अमेरिका यात्रा से उपजी है, वहाँ पर 10 जो अहम समझौते हुए हैं उनसे भारत को हासिल हुआ तो क्या हुआ? क्योंकि हम सब लगातार देख रहे हैं कि प्रधानमंत्री घर तो आ गए, लेकिन निशाने पर बराक ओबामा हैं, निशाने पर वह महिला पत्रकार हैं वॉल स्ट्रीट जर्नल की, जिन्होंने मोदी से सवाल पूछा। आखिर ये जो डील हुई है इनकी हकीकत क्या है, इस पे हम चर्चा करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, आज हम वापस चलेंगे रूस की तरफ, लेकिन इस बार रूस और ukraine की जगह हम चर्चा करेंगे रूस के बारे में। रूस पर अचानक ही एक खतरा मंडराया और बहुत ही अप्रत्याशित था, किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था इस तरह से एक private army, Wagner private army बढ़ेगी मॉस्को की तरफ, और जो लोग दोस्त रहे या जो सहयोग रहे उनको निशाना पुतिन और पुतिन की सरकार रहेगी। हालाँकि उनका वागनर सेना का कहना था कि वो पुतिन के खिलाफ नहीं, वहां के रक्षा मंत्री के खिलाफ ये पूरी की पूरी बगावत कर रहे हैं। 24 घंटे में मामला कंट्रोल में आ गया, लेकिन क्या लगता है कि इसका यूक्रेन युद्ध पर, दर्शक देख सकते हैं हम नक्शा दिखा रहे हैं, आप भी थोड़ा सा बताइए कि वह सेना कहां से कहां चली, प्रिगोजिन क्या है, कौन है, कैसे इतने पावरफुल हो गए कि उन्होंने सीधे-सीधे मॉस्को को निशाने पे लिया और काफी अफरा-तफरी का माहौल भी बना रूस के भीतर।
देखिए, ये जो आप सवाल कह रहे हैं, पहली तो है अप्रत्याशित था, इसमें कोई दो राय नहीं, किसी को इस तरह से अंदाज़ा नहीं था, पुतिन को था, रूस की सरकार को था या नहीं, अलग बात है। पर ये ज़रूर ये है कि वागनर की प्रिगोजिन जो उनका ओनर है, प्राइवेट आर्मी है, उसका ओनर प्रिगोजिन है, तो वो लड़ाई खुद आर्मी ऑफिसर कभी रहे नहीं, आर्मी में कभी रहे नहीं, वो तो उसका ओनर के रूप में ही वागनर ग्रुप्स को ग्रुप को चलाते हैं।
जी।
पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, बीस हज़ार पता नहीं कितने हैं, तो तीस हज़ार की मान लीजिए प्राइवेट आर्मी उनके पास है। और बखमुत में ख़ास तौर पे उनका भूमिका रहा है जो अखबारों में आता रहा। हालांकि लड़ाई उनके आर्मी ने किया है, पर उनकी बयां आती रही इसके बारे में। और बहुत दिन से वो काफ़ी क्रिटिकल है कि रूस की आर्मी जनरल्स के बारे में कि वो हमको सप्लाई नहीं देते, ये नहीं करते, वो नहीं करते, और उस पर निशाने पे उनका डिफेंस मिनिस्टर शोइगु भी रहा है और इस बार ख़ास तौर से उनको टारगेट किया था।
जी।
तो ये भी है कि करीब करीब 15-20 घंटे में वो निपट गया और ये सोल्यूशन निकला कि ये रूस में नहीं रहेंगे और वो उनको बेलारूस में भेज दिया जाएगा।
वापस चले गए वो लोग, बेलारूस पहुंचेंगे।
वागनर की जो फोर्सेस है उसके कमांडर्स ने कहना ही है, रिपोर्ट सही है कि उन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया था, पर प्रिगोजिन का अपने फोर्सेस पे एक इन्फ्लुएंस तो है ही।
जी।
जब ये चला तो ये रुका करीब यहाँ पर, ये पूरा उनके जो टैंक्स लेके वो चले, रोस्टोव ऑन डॉन से उन्होंने शुरू किया था और यहाँ तक जाके उन्होंने रोका और इसके बाद कहा कि मैं शर्त मान लिया है और मैं चला जाऊंगा रूस से बेलारूस।
जी। बेलारूस की तरफ। हालांकि अभी तक पहुंचे नहीं है जब तक हम आप बात कर रहे हैं।
अभी तक नहीं है, पर अभी भी उनकी बयां कुछ आ रही है, उनके क्रिटिकल बयां जो है अभी भी आ रही है। पर क्या एक्चुअली फाइनल हुआ है उसमें, क्या रूस के मिलिट्री पर उसका कोई असर पड़ेगा नहीं, नहीं मालूम अभी तक। और ये भी है कि वागनर ग्रुप से ये भी बात हो रही थी कि यूक्रेन युद्ध में उसका अलग अस्तित्व नहीं होना चाहिए, रशियन मिलिट्री की कमांडर के अधीन ही वो होना चाहिए। लगता है वो भी इस निष्कर्ष पे अभी दोनों साइड में नेगोशिएशन में ये भी तय हो गया है। तो इस हिसाब से रूस के अंदर कोई सामरिक रूप से, मिलिट्री रूप से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये तो साफ है। पर क्या इसमें पुतिन की छवि खराब हुई है, क्या रशियन मिलिट्री कमज़ोर हुआ है,
तो वो भी खास तौर से इसलिए मैं जानना चाहूंगी क्योंकि हम दिखा भी रहे हैं कि अ, ukraine जहां युद्ध चल रहा है और बखमुत में इनका काफी भूमिका रही है इस वागनर प्राइवेट आर्मी की।
भूमिका रहा है,
तो क्या आपको लगता है यूक्रेन युद्ध पर इस पूरे जो रिवोल्ट हुआ उसका असर पड़ेगा?
अभी तक तो कुछ नज़र ही नहीं आया, क्योंकि इस वक्त ये जो पूरे इलाके में लड़ाई चल रही है, इस इलाके में कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो अभी भी जो तस्वीरें हमारे पास है, जो रिपोर्ट्स है कि जंग तो वहाँ चल रही है, पर ukraine की सेना नेटो के हथियारों से लैस होके अभी जो ख़ास तौर से पिछले छः महीना आठ महीने में खास मिले हैं, तो उसके काउंटर ऑफेंसिव कहीं पहुंची नहीं है, वो खुद मान रहे हैं।
काउंटर ऑफेंसिव और तेज हुआ है।
और नेटो की सोर्सेस, मिलिट्री सोर्सेस भी ये बता रहे हैं कि वहाँ पर स्टेलमेट हो गया, वो एक दो किलोमीटर कहीं कहीं आगे गए, तीन किलोमीटर पाँच किलोमीटर, पर रशियन डिफेंसेस को तोड़ने में असमर्थ रहे और उनकी काफ़ी नुकसान हुआ है, ख़ास जानो माल की काफ़ी नुकसान हुआ है।
जी।
ख़ास तौर से ये जो टैंक्स की बात हो रही थी कि लेपर्ड टैंक्स, एब्राहम टैंक्स, ये टैंक वो टैंक, उस पर कोई ख़ास फ़र्क नहीं नज़र आता, बल्कि रूस की अटैक जो रही है इन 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 पे काफ़ी सक्सेसफुल लग रहा है।
जी।
तो अगेन
एक मैं संक्षेप में आपकी टिप्पणी चाहूंगी, क्योंकि इस पूरा जो मूवमेंट हुआ, वागनर प्राइवेट आर्मी बढ़ी, आ, सारी आ, दुनिया ने भी देखा, उसको कहा जा रहा है कि पुतिन इससे कमजोर होंगे, पुतिन की छवि कमजोर हुई है और अमेरिका साथ ही दावा कर रहा है कि उसे पता था, नेटो के देश कह रहे हैं कि वो पहले से जानते थे, कोई दस दिन पहले, कोई पंद्रह दिन पहले का दावा कह रहा है।
देखिए, कहने के लिए तो बहुत कुछ है, क्योंकि वो खुद अमेरिका में एक साल से उनकी जो कहेंगे security documents, top secret security documents, Teixeira उनकी जो एक एयरमैन है वो लीक कर रहा था डिस्कॉर्ड सर्वर में, वो उनको मालूम नहीं, नहीं था, बारह महीना लगा था। अब अगर कहें कि हमें मालूम था, सच है गलत है नहीं मालूम, क्या इनके साथ कोई संबंध था नहीं था नहीं मालूम, पर देखते हैं कि एक्चुअली ये वागनर आर्मी है क्या।
सेना है क्या, है क्या? तो ये बहुत दिलचस्प है क्योंकि अभी तक वागनर सेना और ख़ास तौर से ये शख्स जो स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं, ये पुतिन के काफी करीब बताए जाते रहे हैं। ये क्या खासियत है और किस तरह से इतने समय से प्राइवेट आर्मी चला रहे हैं?
देखिए, प्राइवेट आर्मी का भूमिका रूस में होना चाहिए नहीं ये तो अलग बात है। अमेरिका का भी इस तरह के प्राइवेट आर्मी है, वो एरिक प्रिंस उसकी करता धरता है, जैसे प्रिगोजिन यहाँ के है, वो भी दूसरे दुनिया की तीसरे दुनिया के देशों में वो जाके आर्मी भेजते हैं, पर उसका मुख्य काम यह है कि अमेरिकी फोर्सेस जहाँ भी, फौज जहाँ भी है उसके साथ रहना और जाना। जैसे प्रिगोजिन ukraine के युद्ध में रहे, तो एरिक प्रिंस की प्राइवेट आर्मी, जिसका नाम दो तीन बार बदल चुका है, उसके इराक युद्ध में उसकी खास भूमिका थी। सिर्फ भूमिका नहीं थी, उनकी एट्रॉसिटीज़ में उनका कई बार, बहुत बार नाम आया था।
जी।
तो ये प्राइवेट आर्मीज की भूमिका क्या आज के मॉडर्न युद्ध में होना चाहिए या नहीं, ये अलग बात है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर उनके टैंक्स उतारे गए थे और उसका अगर
जिस तरह से टैंक्स उतारे गए थे और आगे बढ़े थे, हाईवे पर भी दिखाई दिया था कि
ये हाईवे है रॉस्टोव ऑन डॉन से मॉस्को तक की हाईवे है, जहाँ पर हमने दिखाया था कहाँ तक गए थे।
मॉस्को तक।
तो इनकी भूमिका जंग में होना चाहिए नहीं, ये सवाल रूस के अंदर बहुत तेज़ी से ख़ास तौर से बखमूत के बाद आया है। और ये कहा गया है कि रूस की इस लड़ाई में, अपने देश के अंदर जो लड़ाई है, इसमें इस तरह के फोर्सेस रूस की मिलिट्री के अधीन होना चाहिए। इस पर तीन महीने से बहस चल रहा था। मेरे ख्याल से ये भी एक कारण है जिसके वजह से बगावत हुआ।
ये सारा जो रिवोल्ट हुआ, बगावत। दर्शक अगर ये नक्शा देखें तो भी बहुत समझ आएगा कि वागनर सेना की पहुंच और पूछ कहां तक है, और खास तौर से अफ्रीका के जो देश हैं वहां पर है, लातिन अमेरिका भी का एक हिस्सा उसके प्रभाव में है। तो ये इन इलाकों में करती क्या है ये प्राइवेट सेना?
देखिए, ये तो बड़ा करके यहाँ पर रूस दिखा रहा है, पर ये जानते हैं हम कि ukraine जंग में शामिल है, इस तरह से पूरे देश में नहीं फैले हैं। स्टेटिस्टिका के मैप है तो उनकी जो है उनकी समझ से उन्होंने बनाया है, पर इस पर कोई दो राय नहीं है। अफ्रीका में इनका काफ़ी पहुंच है। पहुंच किस लिए बनी है? क्योंकि यहाँ पहले अमेरिका और फ्रेंच फोर्सेस होते थे, फ्रांस कॉलोनीज थी और फ्रांस की खास भूमिका थी यहाँ पर।
उनकी कॉलोनीज भी थी।
नॉर्थ अफ्रीका और सेंट्रल अफ्रीका में इनकी काफ़ी भूमिका थी। और अंग, अंग्रेज़ों ने करीब करीब अमेरिका हाथ अमेरिका के हाथ पे अपना जो निजी एम्पायर था उसको सुपुर्द कर दिया था। इसलिए अमेरिका और फ्रांस का ही मेन भूमिका अफ्रीका में थी पहले। और उनकी सेनाएं वहाँ पर कहते थे तो सरकार के लिए है, उनकी सरकारों के रक्षा के लिए है, पर वहाँ पर आम जो लोगों की राय है कि ये अंदरूनी कू कराती है एक पक्ष एक पक्ष या दूसरे पक्ष को, और ये किंग मेकर्स बन गए थे अफ्रीका में।
हम्म। तख्ता पलट कर आते थे।
इसीलिए वो चाहते थे कि ऐसे सेना हो जो सरकार जो कहता है उसको सुने और अंदरूनी politics में हिस्सा न ले। इसीलिए वागनर का भूमिका अफ्रीका में बढ़ा है। और इस तरह ख़ास तौर से इस वक्त जो माली, नाइजर, इन जगहों पे जहाँ पर वो कहते तो हैं कि हम लड़ाई कर रहे हैं अलकायदा जैसी ताकतों के साथ, पर तख्ता पलटने की बड़ी कंप्लेंट्स यहाँ से लगातार आती रही। इसलिए वैगनर का वहाँ पर अफ्रीका में भूमिका काफ़ी बढ़ी है।
जी।
अब सवाल जो है, आपके सवाल पे मैं आ रहा हूँ, इसका क्या फल क्या होगा? इस फ्रैक्चर जो हुआ है रूस की सरकार और वागनर के बीच में, अफ्रीका पे इस पर क्या असर पड़ेगा? क्योंकि इस पे कोई छवि अभी तक साफ नहीं है कि वागनर को कंट्रोल किया जा रहा है या वागनर को ukraine लड़ाई से उसको हटाया जा रहा है या उसको कंट्रोल किया जा रहा है।
हटाया या कंट्रोल कर रहे हैं।
ये सवाल अभी भी ओपन है, इस पे कोई दो राय नहीं है। इस जो बगावत की स्थिति जो एक दिन के लिए, सिर्फ एक दिन के लिए था, ये बात सही है, पर एक दिन की इस बगावत का कोई लॉन्ग टर्म इफेक्ट russia पे पड़ेगा और अफ्रीका की जो उनकी पहुंच है वागनर के ज़रिए उस पर पड़ेगा, ये देखना पड़ेगा हमें।
जी।
इस पर अभी इस वक्त तुरंत कोई निष्कर्ष में हम पहुंच नहीं पाएंगे।
जी, अब हम वापस चलते हैं अमेरिका की तरफ। हालांकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमेरिका और मिस्र की यात्रा से भारत आ गए हैं, लेकिन जो अमेरिका के साथ समझौते हुए खास तौर से 10 के करीब जो सामने आए हैं, उन पर सघन चर्चा है। और मैं चाहती हूं कि दर्शक ये भी जाने कि किन मुद्दों पर अभी डिबेट चल रही है, किन चीजों पे बहस है। इन मुद्दों पर बात कम हुई है, बाकी तो जो इवेंट मैनेजमेंट था, पीआर था, उस पर हम और आप पिछले इश्यूज में चर्चा कर ही चुके हैं। थोड़ा ये बताइए कि जो 10 मुद्दे हैं ये हमने उसी से लिए हैं जो समझौता हुआ है, उसी क्रम में हम दर्शकों के साथ साझा भी कर रहे हैं। तो इसमें सबसे दिलचस्प मुझे दूसरा लगता है जो माइक्रॉन चिप को लेकर समझौता है। सानंद में लगेगी फैक्ट्री, गुजरात के सानंद में।
देखिए, मुख्य बात अगर एग्रीमेंट्स को देखें, बहुत सारे मुद्दे हैं। दस पॉइंट एग्रीमेंट है जो आया है, स्टेटमेंट और भी लंबा है, और ये भी है इसकी ऑप्टिक्स जो है लेके काफ़ी चर्चा हो रही है। क्या बाराक ओबामा ने कहा था, क्यों गलत था, उसको गाली गलौज भी हो रही है भारतीय मंत्रियों की ओर से।
हम्म।
ट्रोलिंग हुई है जिस जन तो उस पर उसकी ट्रोलिंग हुई है कि इसकी हिम्मत कैसे पड़ी है सवाल करने की, क्योंकि आप जानते हैं मोदी जी को तो यहाँ पर कोई आम खाने के अलावा टेलीविज़न पे सवाल,
जर्नलिस्ट ने सवाल पूछा था, जी। हम्म। 9 साल में पहली बार एक प्रेस कॉन्फ्रेंस और उसमें भी एक सवाल, और वो भी महिला,
हाँ, और पहले भी सिर्फ आम खाने की चर्चा किसने किया था?
अक्षय कुमार।
अक्षय कुमार ने किया था। तो इस तरह के सॉफ्ट सोपिंग, सॉफ्ट बॉल जो है कहते हैं, उनसे खेलते हैं। तो उनके लिए लगा कि इस तरह से सवाल कैसे कर लिया मोदी जी को, यही उनके भक्तगणों को काफ़ी ख़राब लगा। पर अगर देखें मूल बात जो है एग्रीमेंट की, क्योंकि बहुत बड़े बड़े जोर शोर से कहा जा रहा है, तो यहाँ पर 2.75 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट माइक्रॉन की चिप की बात हो रही है। ये असेंबली है, चिप बनाने की फैक्ट्री नहीं है। चिप को असेंबल करके उसको टेस्ट करना, टेस्ट और असेंबली ये दो काम है। और 2.75 बिलियन डॉलर बहुत बड़ी रकम नहीं है, तो इसीलिए एक एक छोटा चीज़ है। इसके पहले वेदांता ग्रुप के साथ एग्रीमेंट की बात हो रही थी उसके, जिसमें 10 बिलियन डॉलर की लागत होनी थी और वो भी सफल नहीं हुआ, वो अभी स्क्रैप हो गया है, जिसमें चिप बनाने की बात हो रही थी, तो वो तो उस पर रहा नहीं।
हम्म।
फॉक्सकॉन के साथ था, जो जो भी ऐसे आईफोन का असेंबली करता है चिप बनाने की, उनकी कोई इस तरह के काबिलियत नहीं।
जी। महाराष्ट्र आया था और फिर गुजरात चुनाव के समय गुजरात चला गया और अंततः वो पूरी तरह से खारिज हो गया।
गुजरात चला गया तो खारिज हो गया। इस पे जो बात है 2.75 बिलियन की 50% रकम जो है वो भारत सरकार देगी, 20% गुजरात सरकार देगी, मतलब आपके पास 30%, सिर्फ 30% ही लागत माइक्रॉन से आएगी।
सत्तर फीसद। हम्म।
तो ये तो हम सब्सिडी दे रहे हैं माइक्रॉन की फैक्ट्री के नाम पे, माइक्रॉन को लाने के नाम पे सब्सिडी दे रहे हैं। वो भी कोई टेक्नोलॉजी खास असेंबली और टेस्टिंग में होती नहीं है। खास जो टेक्नोलॉजी होती है डिज़ाइन में, मशीन जो चिप्स बनाती है और चिप फैब्रिकेशन में, तीनों चीज़ में ये नहीं हुआ, नहीं है।
इस इस समझौते से कुछ हासिल नहीं होगा भारत को।
तो इसमें मामूली सा ठीक है, असेंबली कर रहे हैं, कुछ तो आप सीखेंगे, पर यहाँ भी 30 प्रतिशत पैसे के लिए 70 प्रतिशत आप उनको सब्सिडी दे रहे हैं अमेरिकी कैपिटल को, अमेरिकी पूंजी को यहाँ आने के लिए। मुझे नहीं लगता ये बहुत ख़ास हमारा पक्ष में है, बल्कि चिप बनाने का, जिसे फैब्स कहते हैं, फैब्रिकेशन प्लांट, वो हमारा मुख्य लक्ष्य होना चाहिए, जिस पे अभी तक हम पाँच साल की बात तो कर रहे हैं, उस पर अभी तक आगे नहीं बढ़े हैं।
अभी हम बढ़े नहीं हैं। अब हम आते हैं जो सबसे अहम दो मुद्दे हैं। जी ने साइन किया इस बार एचएएल है जो राफेल में मिसिंग हो गया था, राफेल समझौता जो फ्रांस के साथ था, और इसी के साथ साथ दूसरा अहम समझौता जिसको लेकर भारत में और अंतर्राष्ट्रीय फलक पर भी बहुत चर्चा है, द्रोण समझौता। क्योंकि द्रोण समझौते को लेकर राइटर सहित तमाम अंतर्राष्ट्रीय और भारत की खबरों में छपा था कि कितने करोड़ों रुपए का है, और इसकी एक कंपैरिजन भी हुआ था जिसे बाद में रक्षा मंत्रालय ने और सरकार ने कहा कि ऐसा भी हमने फाइनल नहीं किया है कि कितना पैसा है। सबसे पहले अगर आप ये बताएं कि इससे एचएएल को कितना फायदा होगा जो जीई जनरल इलेक्ट्रिक्स ने किया है एचएएल के साथ।
देखिए, अहमियत तो इसकी है क्योंकि इंजन के बिना हवाई जहाज़ नहीं उड़ सकती है। तो हमारे जो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट था उसमें F fourteen F F four one four engines लगाने की इन्होंने लगाने से राज़ी हो गए। तो वो समझौता एच एल के साथ वो करेंगे, जी और एच एल करेंगे, और उसमें 84 परसेंट इंडिजनाइजेशन होगी, जो पहले चौवन परसेंट मेरे ख्याल से इंडिजनाइजेशन की चुक्ति पहले से है। तो ये एक्सपैंड कर रहे हैं, जो 54 परसेंट था उसको 84 परसेंट में बदल रहे हैं, या 56 परसेंट था 84 परसेंट में बदल रहे हैं, एडवांस है। पर जो 16 परसेंट नहीं है वो है क्या?
जी
वो है उसकी कंट्रोल सिस्टम, उसकी चिप्स वगैरह, जिसके बिना हवाई जहाज उड़ नहीं सकते।
उड़ नहीं सकता। हम्म
तो इसीलिए उनकी बागडोर अभी भी उनके हाथ पे रहेगा।
हम्म
तो जी की इंजन इसीलिए हमारे लिए चाहिए क्योंकि हम अभी तक इंडिजिनस इंजन बना नहीं पाए, हालांकि हम इसका एयरक्राफ्ट जो है हम बना चुके हैं। तो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट और जो नेक्स्ट जनरेशन ऑफ एयरक्राफ्ट बनाएंगे ये इस पे इस्तेमाल होगा। तो इनके इंजन्स जो है ऑब्वियसली और हाई पावर्ड इंजन चाहिए पहले से, अगर आपको मॉडर्न इंजन्स आपको इस्तेमाल करना है, और नहीं तो अब युद्ध में ऑब्वियसली आपके पास इतना फ़ायदा नहीं होगा अगर इंजन आपकी कमज़ोर है। दूसरी बात है, आपने कहा ड्रोन, ड्रोन की जो आपने चर्चा की ये है रीपर ड्रोन्स के नाम पे कहा जाता है 31 एम क्यू नाइन बी तो मैं इस पर नहीं जा रहा हूँ।
ड्रोन।
रीपर ड्रोन्स है, बड़े ड्रोन्स है, छोटे ड्रोन्स नहीं है। चर्चा में है कि 3.1 बिलियन डॉलर की डील हुई है। रक्षा मंत्रालय ने कहा है कि नहीं, अभी तक फाइनल नहीं हुई है।
हाँ, क्योंकि तुरंत ही कंपैरिजन शुरू हो गया कि इन्होंने ऑस्ट्रेलिया ने इतने में खरीदा और इसमें खरीदा।
हाँ, अब मैं उस पर नहीं जाना चाहता हूँ।
जी।
ये जो ड्रोन्स है, बड़े ड्रोन्स है, तो ये छोटे ड्रोन्स नहीं है।
जी।
और इस वक्त जो ईरान ने दिखाया है और यूक्रेन युद्ध में जो पता चला है कि छोटे ड्रोन्स जो है सस्ते हैं, उनका इस्तेमाल जंग में ज़्यादा इफ़ेक्टिवली लोग कर पा रहे हैं। बड़े पैमाने पे ड्रोन इस्तेमाल करना तो इसमें आर्मी वॉरफेयर वगैरह में हर चीज़ में फ़ायदा ज़्यादा है और जहाज़ को भी इससे हिट करना नेवल एयरफोर्स में आसान है।
आसान है।
तो इसीलिए बड़े ड्रोन्स जो कि अफ़गानिस्तान में इस्तेमाल हुआ है, उन शख्सों के खिलाफ, उन शक्तियों के खिलाफ जिनके पास खास हा, खास कुछ है नहीं, तो उनको ऊपर रह के ज़मीन में मारना, इस शिकार में अमेरिका सेनाएं रीपर ड्रोन को यूज़ करता था अफ़गानिस्तान में।
कुछ नहीं था उस तरह।
वो पहलू जंग का ख़त्म हो चुका है। फ्रंटल वॉरफेयर जब यूक्रेन और रूस के बीच में हो रहा है, मैंने हमने पहले भी कहा है नेटो और रूस के बीच में हो रहा है, तो रीपर ड्रोन वगैरह इसकी खास भूमिका नहीं रही।
जी।
ये उड़ते हैं, आसपास उड़ते हैं, एयर वहाँ पर से प्लॉट करते हैं क्या हो रहा है नहीं हो रहा है, आर्मी फोर्सेस के साथ क्या उसको सहयोग करना चाहिए।
सारी फोटोज और बाकी सारी चीजें।
तो जिसको कहते हैं पूरी जो पूरी जंग की जो छवि है उसको कैसे कंट्रोल की जा सकती है दूर से, उस पर वो शिरकत ज़रूर करते हैं, पर उसके लिए और भी चीज़ें हैं।
जी।
तो मुख्य चीज़ में इस ड्रोन की अहमियत तभी है कि जब आप कमज़ोर ताकत को अटैक करोगे। आज के लड़ाई में चाहे
क्योंकि आज की लड़ाई बहुत आधुनिक हो ही चुकी है, ईरान और यूक्रेन युद्ध दोनों ही
यूक्रेन में और यमन में भूलिएगा मत, सऊदी अरेबिया को छोटे ड्रोन से अटैक किया था हुतीस ने, हुतीस ने, जिसको ईरानियों के नाम पे दिया जाता है।
अटैक किया था। जी।
हो सकता है ईरानियों के इसमें टेक्नोलॉजी हुतीस को दिया हो, पर छोटे ड्रोन्स की जो इस वक्त देखने को मिल रहा है, छोटे ड्रोन्स का भूमिका इन सब जंगों इन सब जंगों में बढ़ गया है। और ये दूसरे किस्म की ड्रोन्स है जिसकी मैं आज समझ समझता हूँ कि इतनी अहमियत नहीं है, कम से कम इस तरह के जंग में।
जी। अहमियत नहीं है। जी। जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। कम से कम एक चीज साफ हुई कि जिस तरह से इस यात्रा के इर्द गिर्द सारा ताना बाना रचा जा रहा है कि भारत को इतना फायदा हुआ, निश्चित तौर पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की छवि को लेकर तो पीआर मैनेजमेंट काफी अच्छा रहा, लेकिन जिसका जिक्र आपने किया कि जो सवाल पूछा गया, जो तेरह सेकंड का सवाल था, उसने काफी परेशान किया मोदी सरकार को, और साथ ही साथ बराक ओबामा का इंटरव्यू भी काफी परेशान अभी भी कर रहा है। यानी जो समझौते हुए उससे बहुत बड़े पैमाने पर भारतीय अर्थव्यवस्था को फायदा पहुंचता दिखाई नहीं दे रहा, कम से कम आज की तारीख में हम इतना कह सकते हैं। दोस्तों, अक्सर दिखाई देता है कि जो तस्वीरें और वीडियो हम तक पहुंचते हैं, जिस तरह से वाहवाही होती है, जिस तरह से बताया जाता है कि भारत ने विश्व गुरु का दर्जा हासिल कर लिया है, लेकिन जब असली डील होती है, जब समझौते होते हैं और समझौतों की विवेचना होती है, तब पता चलता है कि दरअसल भारत को उस तरह से बहुत बढ़त हासिल नहीं हुई जितनी की अपेक्षा थी। सवाल इन सही मुद्दों पर बात करने का है, सवाल देश हित की बात को साफ-साफ शब्दों में आगे रखने का है, जो हम आपकी मदद से लगातार करते हैं। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए पड़ताल दुनिया भर की और न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।